नमस्कार, मैं नंदन, आप देख रहे हैं एक न्यूज़ चौबीस। देखिए, manish kashyap का मुद्दा चर्चा का विषय बना हुआ है। जिस तरीके से manish kashyap ने कल ही बीजेपी की सदस्यता ग्रहण की और बीजेपी के नेता बन चुके हैं, उस विषय को लेकर जो manish kashyap के समर्थक हैं वो तो खुशी से फूले नहीं समा रहे हैं, लेकिन कुछ लोग जो एक समय पर कह सकते हैं एनडीए के समर्थक थे, manish kashyap के समर्थक समर्थक थे, वो आज manish kashyap को गालियां देते नजर आ रहे हैं। वो आज manish kashyap के इस फैसले से और बीजेपी के इस फैसले से खुश नहीं दिख रहे हैं। जी हम आपको बता देते हैं कि बहुत सारी ऐसी बात है जिसको लेकर manish kashyap सवालात के घेरे में आ चुके हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले कि manish kashyap, आपको पता होगा, जब जेल गए थे, जेल से आने के बाद जिस तरीके से manish kashyap ने तेजस्वी यादव के साथ मिलकर बहुत सारी बातें कही थी, लेकिन उससे पहले उन्होंने ये भी कहा था कि हम तेजस्वी यादव की सरकार को गिरा देंगे क्योंकि तेजस्वी यादव ने ही हमें जेल भेजा है। वही manish kashyap जो तेजस्वी यादव को गालियां देते थे, वो तेजस्वी यादव के साथ कुछ समय बाद दिखते हैं और ये कहते हुए नजर आते हैं कि हम और तेजस्वी दोनों भाई मिलकर बीजेपी का सुपड़ा साफ कर देंगे। manish kashyap साफ तौर पर यह कहते नजर आए थे कि हम और तेजस्वी, हम दोनों भाई मिलकर बीजेपी का सुपड़ा साफ कर देंगे क्योंकि बीजेपी की तरफ से उन्हें टिकट नहीं मिलती है। लेकिन उसके बाद से manish kashyap को राजद ने भी हटा दिया, राजद ने भी उन्हें टिकट नहीं दिया और राजद ने भी उन्हें ना इधर का छोड़ा ना उधर का। तब manish kashyap ना बीजेपी के हुए ना राजद के हुए। तब उन्होंने फैसला किया, उनके दिमाग में ये चल रहा था कि जनता तो हमें मानती ही है, जनता सन ऑफ बिहार के नाम से मशहूर है ही, हम जनता के लिए हमने किया ही है तो जनता ही हमें जिताएगी, हम निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। इस विषय को लेकर manish kashyap निर्दलीय चुनाव लड़ने का फैसला करते हैं, जगह जगह पर जाते हैं और जाकर वापस से वही काम करते हैं जिस काम को लेकर वो चर्चे में आए थे, जिस काम को लेकर उन्हें फेम मिला था, यानी कि रोड दिखाना, सरकार की कमियां दिखाना, चाहे राज्य सरकार की बात हो या केंद्र सरकार की बात हो, कमियां दिखाना, कमियां दिखाकर बदनाम करना, manish kashyap ये करते रह गए। उसके बाद आपको बता देते हैं कि जिस तरीके से उन्हें निर्दलीय चुनाव लड़ने का फैसला किया था, उन्होंने साफ तौर पर यही कहा था कि हमारी माँ चाहती है, अपनी माँ को लेकर उन्होंने कहा था कि हमारी माँ चाहती है कि हम बीजेपी से लड़े, इस वजह से manish kashyap bjp में शामिल हो जाते हैं। लेकिन आपकी माँ तब कहाँ थी जब आप निर्दलीय चुनाव लड़ने का फैसला कर रहे थे? क्या तब आपकी माँ ने आपको नहीं रोका था? बहुत सारी बातें उठती है। manish kashyap एक समय पर इंडिपेंडेंट लड़ना चाहते थे, लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ कि वो इंडिपेंडेंट ना लड़कर, अकेले ना लड़कर बीजेपी का दामन थाम लेते हैं? क्या पैसे का डर था या फिर कोई धमकियां मिल रही थी? सवाल बहुत पैदा होता है कि manish kashyap जो एक समय पर निर्दलीय चुनाव लड़ना चाहते थे, जो इंडिपेंडेंट लड़ना चाहते थे, अचानक से भाजपा का दामन उन्होंने क्यों थामा? क्या पैसे का वजन manish kashyap के ईमान से ज्यादा था या फिर manish kashyap को धमकियां दी जा रही थी कि आप बीजेपी में शामिल होइए नहीं तो आपको हम कहीं का नहीं छोड़ेंगे? सवाल बहुत सारे उठाए जाते हैं कि आखिर अचानक से manish kashyap जो निर्दलीय लड़ने का फैसला कर रहे थे, manish kashyap जो कि कह रहे थे कि हम इंडिपेंडेंट लड़ेंगे, वही manish kashyap bjp में शामिल हो जाते हैं। सवाल हम फिर से आपको रिपीट कर कर बता देते हैं कि क्या पैसे का जोर था या फिर धमकी की बात थी? अगर manish kashyap को धमका कर बीजेपी में लाया गया है तो ये भी एक सवाल उठाया जाता है। और एक सवाल ये भी उठाया जाता है कि क्या पैसे देकर manish kashyap को बीजेपी में लाया गया है? क्या पैसे के आगे manish kashyap का ईमान बिक गया है? बहुत सारी बातें ऐसी उठती है क्योंकि पैच चलिए बहुत सारी बातें ऐसी उठती है क्योंकि आपको पता होगा कि manish kashyap जिस तरीके से लगातार आ, उल्टा सीधा बोलते नजर आते थे राजद को, वही manish kashyap राजद के साथ दिखते हैं और, और तेजस्वी यादव के साथ मिलकर कहते हैं कि हम बीजेपी का सुपड़ा साफ कर देंगे। वही manish kashyap बीजेपी के साथ भी दिखते हैं और बीजेपी के साथ मिलकर कहते हैं कि हम राजद की सरकार गिरा देंगे, तेजस्वी की सरकार गिरा देंगे। कहने का सेंस ये है, कहने का अर्थ ये है कि जब राजद के साथ manish kashyap रहते हैं तो बीजेपी को गाली देते हैं, जब बीजेपी के साथ manish kashyap रहते हैं तो राजद को गाली देते हैं। वही manish kashyap निर्दलीय लड़कर राजद और बीजेपी दोनों को गाली देने का भी काम कर रहे थे, लेकिन अचानक से जिस तरीके से भाजपा में शामिल हुए manish kashyap, सारा का सारा मुद्दा भटक गया, सारी की सारी बात पलट गई। कहने का अर्थ यह है कि जिस तरीके से बीजेपी में शामिल हुए manish kashyap, सवाल तमाम उठाए गए कि आप इंडिपेंडेंट लड़ने की बात कर रहे थे, अब आपका इंडिपेंडेंसी कहाँ गया, अब आप अकेले लड़ने की बात कहाँ कर रहे हैं? क्या पैसे के दम पर आप, पैसे से आप या आपने अपना ईमान बेच दिया या फिर किसी धमकी की वजह से आपने बीजेपी ज्वाइन कर ली? एक समय पर वो कहते थे कि हमारी माँ, manish kashyap कहते नजर आए थे कि हमारी जो माँ है वो चाहती है कि हम बीजेपी का साथ दें, वो चाहती है कि हम राष्ट्र सरकार का साथ दें, लेकिन तब आपकी माँ कहाँ थी जब आप निर्दलीय चुनाव लड़ रहे थे? क्या तब आपकी माँ ने नहीं रोका था कि बेटा तुम बीजेपी के साथ जाओ? बातें बहुत उठती है। यहाँ पर आपने अगर manish kashyap को फॉलो करते होंगे, एक वीडियो भी वायरल हुआ था जहाँ पर manish kashyap दूध से नहाते नजर आए थे। और आपको पता होगा कि हमारे सनातन धर्म में रुद्राभिषेक किसका किया जाता है? भगवान भोलेनाथ का। और उस रुद्राभिषेक भगवान भोलेनाथ का किया जाता है, इंसान का नहीं किया जाता है। दूसरी बात, दूध की बात करें तो दूध छठ के महापर्व जैसे पवित्र त्योहारों में इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन आपने वो वीडियो देखा होगा जहां पर manish kashyap दूध से नहाते हैं और दूध से नहाकर वो कैप्शन में लिखते हैं कि रील नहीं रियल लाइफ का नायक, यानी कि खुद को दिखाने का भी प्रयास manish kashyap करते हैं कि लोग हमें नायक मानते हैं। नायक आपको फिल्म याद होगा, जिस तरीके से नायक फिल्म में अनिल कपूर को रुद्राभिषेक किया गया था, उसी प्रकार से manish kashyap खुद का रुद्राभिषेक करवाते हैं, वीडियो डालते हैं और कैप्शन में लिखते हैं रील नहीं रियल लाइफ का नायक। कहने का अर्थ यह है कि जो जो काम manish kashyap करते नजर आ रहे हैं वो यही दर्शाता है कि manish kashyap भी राजनीति के शिकार हो चुके हैं। manish kashyap जो एक समय पर अपने आप को पत्रकार कहते थे, एक सच्चा पत्रकार सन ऑफ बिहार कहते थे, वही manish kashyap आज राजनीति के हाथों बिक चुके हैं। जो जो उनका फैसला लिया जा रहा है, हमने वीडियो में बताया, वो सारे फैसले यही दर्शाता है कि पैसे से manish kashyap ने अपना ईमान बेच दिया है या फिर किसी धमकी की वजह से manish kashyap ने अपना ईमान बेच दिया है। ये तो बात अलग से आती है, लेकिन ये तो कंफर्म है, क्लियर है कि राजनीति के हाथों manish kashyap बिक चुके हैं। जिस तरीके से राजनीति खेलते हुए manish kashyap नजर आ रहे हैं, साफ तौर पर दिखाता है कि राजनीति ने उन्हें खरीद लिया है। जी हाँ, फिर से एक बार आखिरी बार रिपीट कर देते हैं कि आपको पता होगा हम राजनीति के हाथों manish kashyap बिक गए हैं। ऐसा शब्द क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं? ऐसा शब्द हम इसलिए इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि आपको याद होगा कि manish kashyap जब जेल से छूटते हैं तब वो राजद को उल्टा सीधा कहते हैं, कहते हैं कि राजद ने हमें जेल भेजा था और हम तेजस्वी की सरकार गिरा देंगे, क्योंकि उन्हें राजनीति में उतरना था, उन्हें बीजेपी से टिकट चाहिए था। लेकिन बीजेपी ने जब उन्हें टिकट नहीं दिया तब वो राजद को उल्टा सीधा बोलते हैं। बात समझिए, जब वो बीजेपी के साथ थे तब उन्होंने राजद को उल्टा सीधा बोलने का काम किया कि तेजस्वी की सरकार गिरा देंगे और राजद ने ही हमें जेल भेजा है, लेकिन बीजेपी की तरफ से कोई भी महत्व नहीं दिया गया जब manish kashyap को, तो manish kashyap राजद के साथ दिखते हैं और राजद के साथ दिख के तेजस्वी के साथ दिखकर तेजस्वी के साथ मिलकर कहते हैं कि हम दोनों भाई मिलकर बीजेपी का सुपड़ा साफ कर देंगे। कहने का अर्थ समझिए, उसके बाद वो निर्दलीय लड़ते हैं, जब राजद से भी टिकट नहीं मिला तो वो निर्दलीय लड़ते हैं और निर्दलीय लड़कर बीजेपी और राजद दोनों को टारगेट करते हैं और दोनों को उल्टा सीधा बोलते नजर आते हैं। कहने का अर्थ यह है कि आखिर manish kashyap जिस तरीके से राजनीति के हाथों बिक चुके हैं, साफ तौर पर आप देख सकते हैं, चाहे राजद के तरफ जाकर बीजेपी को उल्टा सीधा बोलने की बात हो या बीजेपी के तरफ जाकर राजद को उल्टा सीधा बोलने की बात हो, या फिर ये कहने की बात हो कि हमारी माँ चाहती थी कि हम अकेले चुनाव लड़े, माफ़ कीजिएगा, manish kashyap कहते थे कि हमारी माँ चाहती थी कि माँ चाहती है कि हम बीजेपी की तरफ से लड़े, हम बीजेपी का साथ दें, लेकिन तब आपकी माँ कहाँ थी जब आप निर्दलीय लड़ रहे थे? क्या तब आपकी माँ ने आपको नहीं कहा था कि बेटा तुम्हें बीजेपी का साथ देना चाहिए? ये बहुत सारी सवाल पैदा करता है। और जिस तरीके से वीडियो डालते हैं manish kashyap की रुद्राभिषेक करवाते हुए कि रील नहीं रियल लाइफ का नायक, बहुत बातें हैं। जिस तरीके से सिंपैथी गेन करना या फिर पॉलिटिक्स खेलना manish kashyap जो कर रहे हैं वो हो सकता है कि उन्हें नुकसान पहुंचा सके। तो ये थी आज की रिपोर्ट। बाकी ऐसे और तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहो और देखते रहें ट्वेंटी फोर। मैं नंदन अपने सहयोगी अंकित के साथ, धन्यवाद।